Hello and welcome to my channel GurukulWebinar. तो रिसेंटली एक काफी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है। यूएस प्रेसिडेंट ने रशिया को Open Sky Treaty से अलग होने की चेतावनी दी है। आपको पता होगा डोनाल्ड ट्रंप जब से America के राष्ट्रपति बने हैं, America कई सारे इंटरनेशनल ट्रीटीज से पुल आउट कर चुका है और अब America यह चाह रहा है कि वह Open Sky Treaty से भी पुल आउट कर ले। तो अब हम ये देखेंगे कि ये Open Sky Treaty आखिर है क्या, America इस ट्रीटी से क्यों पुल आउट कर लेना चाह रहा है और क्या इसका कोई Chinese angle भी है, ये वर्ल्ड पीस को किस तरह से अफेक्ट करेगा और रशिया America के इस स्टेप पे क्या बोल रहा है, ये सब आज हम अपने इस लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन उसके पहले दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है और मैं इस चैनल में history, economics, constitution, geography, GK, GS, news analysis, इन सभी से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट शेयर करता हूं। और आप में से जो भी अभी सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं या फिर एसएससी वगैरह की तैयारी कर रहे हैं या किसी अन्य गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, तो मैं उनके लिए क्वालिटी कंटेंट हर दिन लाता रहूंगा। लेकिन अगर आप इन सभी की तैयारी ना भी कर रहे हो तो भी आप नॉलेज के लिए तो ये वीडियोस देख ही सकते हैं। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी कर ले और बेल आइकॉन दबा दे ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। तो देखिए, जैसा कि मैंने पहले बताया कि जब से डोनाल्ड ट्रंप यूएस के प्रेसिडेंट बने हैं, USA बहुत सारी ट्रीटीज से, बहुत सारी इंटरनेशनल ट्रीटीज से आइदर पुल आउट कर ले रहा है या फिर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की फंडिंग रोक दे रहा है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर हमने दिखाया हुआ है कुछ कुछ इंपॉर्टेंट ट्रीटीज डोनाल्ड ट्रंप के राष्ट्रपति बनने के बाद से, लाइक यूनेस्को। यूनेस्को से America और इसराइल दोनों ने पुल आउट कर लिया। 2011 में ही दोनों ने यूनेस्को की फंडिंग बंद कर दी थी। America यूनेस्को का मेजर कंट्रीब्यूटर था, इसका शेयर अराउंड 22% था यूनेस्को में। तो 2011 में इन दोनों कंट्रीज ने फंडिंग बंद कर दी और 2017 में इन दोनों कंट्रीज ने पुल आउट करने का डिसीजन ले लिया। बराक ओबामा और डोनाल्ड ट्रंप दोनों ने ही यूनेस्को के ऊपर काफी बड़ा आरोप लगाया था कि ये काफी ज्यादा एंटी इजरायली स्टेप्स ले रहे हैं। इसी तरह 2018 में डोनाल्ड ट्रंप ने यूएनआरडब्ल्यूए की फंडिंग रोक दी। यूएनआरडब्ल्यूए मैंने अपने पुराने वीडियो में आपको बताया था कि यूएनआरडब्ल्यूए फिलिस्तीनी शरणार्थियों के लिए काम करता है। यहाँ पर भी America काफी बड़ा कंट्रीब्यूटर था। तो America की टोटल कंट्रीब्यूशन यूएनआरडब्ल्यूए में 30% से ज्यादा थी। 2018 से America ने कंप्लीट फंडिंग रोक दी इनकी। अगर आपने मेरी यूएनआरडब्ल्यूए वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल पर इसे एक बार जरूर देख लें। इसका सब्जेक्ट लाइन था India donates two million dollar to UNRWA. इसके बाद देखिए 2019 में America ने काफी इंपॉर्टेंट ट्रीटी, एक ट्रीटी थी आईएनएफ ट्रीटी, इससे पुल आउट कर लिया।
आईएनएफ ट्रीटी America और रशिया के बीच में साइन हुई थी 1987 में, तो ये काफी पुरानी ट्रीटी थी। आपको पता है कोल्ड वॉर के समय में दुनिया में परमाणु हथियारों की होड़ लगी है, लगी थी। ये ग्राफ आप देख पा रहे हैं, ये ग्राफ एक्चुअली में डिफाइन कर रहा है। आप देखिए वो कोल्ड वॉर से पहले का समय, America और रशिया दोनों के पास number of warheads, number of nuclear warheads को ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं। आप देख पा रहे हैं ये तीस हजार से ज्यादा न्यूक्लियर वॉरहेड हैं, ठीक है, America के पास भी और रशिया के पास भी। रशिया के पास तो काफी न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं। तो दोनों देशों ने म्यूचुअली एश्योर्ड डिस्ट्रक्शन, ये एक टर्म है मैड, ये म्यूचुअली एश्योर्ड डिस्ट्रक्शन ये टर्म एक्चुअली में यूज होता है दो न्यूक्लियर आर्म्ड कंट्रीज के बीच में। इन्हें पता होता है कि अगर एक कंट्री दूसरे कंट्री के ऊपर न्यूक्लियर वेपन्स का यूज करता है तो दूसरा भी पहले कंट्री के ऊपर न्यूक्लियर वेपन का यूज करेगा। तो इससे होगा क्या? इससे होगा दोनों देश तबाह हो जाएंगे। तो दोनों देशों ने मैड से बचने के लिए डिसाइड किया कि चलो कोई ना, एज ऑफ now हम लोग सब दोनों कंट्रीज के पास जो क्रूज मिसाइल्स हैं और बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं, हम इनको ही थोड़ा लिमिटेड कर देते हैं। अभी इन्हें जो मिसाइल्स बैन करने थे वो उन मिसाइल्स की रेंज थी 500 किलोमीटर से लेके 5500 किलोमीटर, और ये रेंज आती है इंटरमीडिएट रेंज। तो इसीलिए इस ट्रीटी का नाम पड़ा आईएनएफ, पूरा नाम है intermediate range nuclear force treaty. अच्छा, यहाँ पर ये ध्यान देने वाली बात है कि ये ट्रीटी America और उस समय में सोवियत संघ और बाद में रशिया, इनके बीच में ही थी। किसी दूसरे देश का इस ट्रीटी से कोई लेना देना नहीं था। अभी देखो, तभी वर्ल्ड ऑर्डर इस तरह से था कि America चाइना को थ्रेट नहीं मानता था। America के लिए सबसे बड़ा थ्रेट था रशिया। तो ये ट्रीटी उस समय के हिसाब से America के लिए काफी सही थी। बट धीरे धीरे चाइना भी एक सुपर पावर की तरह उभरने लगा और चाइना ने अपने मिसाइल्स बना लिए, अपने न्यूक्लियर वेपन्स बना लिए और आज वो एक सुपर पावर की कैटेगरी में आने लगा है। चाइना अपने मिसाइल्स को कंटिन्यूसली अपडेट कर रहा है, बट यूएस इंटरमीडिएट रेंज के मिसाइल के लिए ये काम नहीं कर पा रहा है। और चाइना को बैलेंस करने के लिए यूएस को नए मिसाइल्स बनाने थे, नए इंटरमीडिएट रेंज के मिसाइल्स। तो एक चीज मैं आपको सिर्फ यहां पर बता दूं कि ये जो ट्रीटी है ये ओनली लैंड बेस्ड मिसाइल्स के लिए है। ये ट्रीटी उन मिसाइल्स पर लागू नहीं होती है जो आइदर एयर बेस्ड हैं या फिर जो सी बेस्ड हैं। अभी सिंस इस ट्रीटी से एग्जिट होने के लिए America को छह मंथ का नोटिस देना था, तो उसने फरवरी 2019 में ये नोटिस दे दिया और 2019 में ही America इस ट्रीटी से बाहर निकल गया। ऐसा नहीं है कि इस ट्रीटी का कोई यूज नहीं था। दोनों ही कंट्रीज ने करीब करीब 2700 मिसाइल्स जो इस रेंज में थे उनको खत्म किया इस ट्रीटी के अंदर।
और फिर अब हम आते हैं 2020 में। 2020 में America ने WHO की फंडिंग रोक दी। आपको पता होगा कोविड 19 को लेके अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप WHO से काफ़ी खफा थे। उन्हें लगता है कि WHO ने चाइना के अगेंस्ट में वो सारे मेजर्स नहीं लिए जो उन्हें लेने चाहिए। उन्होंने चाइना को क्रिटिसाइज नहीं किया, इस ग्लोबल पैंडेमिक के लिए चाइना को ब्लेम भी नहीं किया, चाइना के ऊपर कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं डाली और America को यह भी लगता है कि इसकी प्रॉपर जांच भी नहीं हुई। तो in total Donald Trump WHO से इतना खफा है कि उन्होंने पैंडेमिक के बीच में ही WHO को दी जाने वाली फंडिंग रोक दी। और अब recently America open sky treaty इससे भी निकलना चाह रहा है। तो ये जो पूरी सीरीज चल रही है ट्रीटीज से बाहर निकलने की या जो वर्ल्ड ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनकी फंडिंग रोक देने की, तो उससे एक चीज तो समझ में आ रहा है कि 2021 में एक काफी इंपॉर्टेंट ट्रीटी है न्यू स्टार्ट ट्रीटी, ये साइन होनी है America और रशिया के बीच में। एक्चुअली में ये रीसाइन होनी है। तो इसका फ्यूचर काफी हद तक अब अनसर्टेन है और लग रहा है कि America शायद न्यू स्टार्ट ट्रीटी से भी पुल आउट कर लेगा। दोस्तों अब हम थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं न्यू स्टार्ट ट्रीटी पर भी। अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं आप लोगों को आईएनएफ ट्रीटी के बारे में क्यों बता रहा हूँ, न्यू स्टार्ट ट्रीटी के बारे में क्यों बता रहा हूँ, जबकि हमने ये लेक्चर रखी हुई है open sky treaty के लिए। क्योंकि दोस्तों देखो, INF treaty, new start treaty और ये open sky treaty, अगर आप इन तीनों को मिलाकर देखो तो इनका एक मतलब निकलता है। देखो, कोल्ड वॉर के समय और इवन उसके बाद भी दुनिया खौफ में जी रही थी। America और पहले सोवियत संघ, बाद में रशिया के नाम से जाना गया, तो इनके बीच में जो तनाव थे वो बढ़ते ही जा रहे थे, टेंशन्स कम होने का नाम ही नहीं ले रही थी। और आप ये सिर्फ नंबर्स देखो, इनके पास न्यूक्लियर वेपन्स कितने थे, ये देख रहे हो, न्यूक्लियर वॉरहेड्स तीस हजार America के पास और चालीस हजार के आसपास रशिया के पास। इतने वेपन से तो दुनिया का कितनी बार सर्वनाश किया जा सकता है, बोल ही नहीं सकते हैं आप। और इस बात का डर दोनों देशों को भी था। तो सबसे पहले आई हमारी आईएनएफ ट्रीटी। ये आईएनएफ ट्रीटी क्या कर रही थी? आईएनएफ ट्रीटी इंटरमीडिएट रेंज के मिसाइल और शॉर्ट रेंज के जितने भी मिसाइल्स थे जो कि 500 किलोमीटर टू 5500 किलोमीटर के बीच में थे, उनको फिनिश करना था इन दोनों कंट्रीज को। इसके बाद आई हमारी स्टार्ट ट्रीटी। स्टार्ट ट्रीटी 1990 पहली स्टार्ट ट्रीटी थी, 1991 से लेके 2011 तक चली थी। उसके बाद इसे रिन्यू किया गया था 10 साल के लिए, तो 2011 से लेके 2021 तक का इसका टाइम था।
तो पहले स्टार्ट ट्रीटी में क्या था, इन लोगों को न सिर्फ न्यूक्लियर लॉन्च व्हीकल कम करने थे बल्कि न्यूक्लियर वॉरहेड्स को भी लिमिट करना था। तो स्टार्ट ट्रीटी, जो पहली स्टार्ट ट्रीटी थी उसमें लिमिट था सोलह सौ सोलह सौ न्यूक्लियर लॉन्चर या लॉन्च व्हीकल आप जिसको बोल सकते हैं, और 6000 न्यूक्लियर वॉरहेड। ये थी पहली स्टार्ट ट्रीटी की लिमिट। दोनों देशों ने साइन किया था एग्रीमेंट की हम एटलीस्ट अपने लॉन्च व्हीकल को कम करके 1600 तक लाएँगे और अपने न्यूक्लियर वॉरहेड को कम करके 6000 तक लाएँगे। और फिर से जब स्टार्ट ट्रीटी रिन्यू हुई दूसरी स्टार्ट ट्रीटी के समय, इन लोगों ने एक नया टारगेट सेट किया। इन लोगों ने टारगेट सेट किया कि हम अपने लॉन्च व्हीकल को घटा के 700 तक लाएँगे और अपने न्यूक्लियर वॉरहेड्स जो हैं उनको घटा के हम 1550 तक लाएँगे। तो आप यहाँ पर जो ग्राफ गिरता हुआ देख रहे हैं, ये देख रहे हैं ना, ये गिरता हुआ ग्राफ है, ठीक है। नहीं तो 1990 और 80 से 90 के बीच में तो आप देख ही पा रहे हैं कितने न्यूक्लियर वॉरहेड्स है दोनों कंट्रीज के पास में। तो ये ग्राफ काफी गिरा है, ये इन्हीं ट्रीटीज की वजह से गिरा है। इसके बाद फिर आया open sky treaty. अभी open sky treaty दोनों कंट्रीज, सिर्फ दोनों कंट्रीज नहीं, इसमें क्योंकि यूरोप के भी देश शामिल थे, तो इनके बीच में ट्रस्ट जनरेट कर रहा था। देखो, ये open sky treaty साइन हुई थी 1992 में और ये फोर्स में आई थी 2002 में। अभी आप ये बोलोगे ये इसका क्या मतलब हुआ, साइन हुई है 1992 में, फोर्स में आई 2002 में। तो देखो होता क्या है ना, कोई भी ट्रीटी इंटरनेशनल लेवल पर कोई भी ट्रीटी साइन होना ही काफी नहीं होता है, जरूरी होता है कि वो रेटिफाइड हुआ है क्या या नहीं जो मेंबर कंट्रीज हैं उनके साथ। क्योंकि देखो ट्रीटी साइन होना एक अलग बात है और दूसरी इंपॉर्टेंट बात है कि उस ट्रीटी के अकॉर्डिंग आप अपने देश के कानून में बदलाव लाते हो या अपने देश में कानून बनाते हो तो ही तो उस ट्रीटी का कोई महत्व है ना। तो I hope आप ये बात समझ गए होंगे। अभी इसके 35 कंट्रीज हैं, 35 कंट्री मेंबर हैं और एक कंट्री किर्गिस्तान, इसने ट्रीटी को साइन किया है बट अभी तक इसको रेटिफाइड नहीं किया है। तो आप 34 कंट्री भी बोल सकते हो, अलग-अलग जगह पर कहीं पर आप 34 देखोगे, कहीं पर आप 35 देखोगे, बट अगर ट्रीटी साइन करने की बात है तो ये 35 है और ट्रीटी रेटिफिकेशन की बात है तो ये 34 है। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर है कि यूएसए एंड रशिया ने ये ट्रीटी साइन की है बट चाइना इसका मेंबर नहीं है। अभी ये ट्रीटी देखो करती क्या है। मान लो कि यूएसए को डाउट है कि रशिया अपने यहाँ कुछ मास स्केल पे मिलिट्री मूवमेंट कर रहा है, तो होगा क्या इनके बीच में ऑब्वियसली एक बैक चैनल तो बना हुआ रहता है, ये बैक चैनल के थ्रू बात करने की कोशिश करेंगे। बट यहाँ पर एक और मैकेनिज्म एग्जिस्ट कर रहा है, इस मैकेनिज्म को ही open sky treaty बोलते हैं। और इसके अंदर क्या हो सकता है कि यूएस अपना एक अनआर्म्ड सर्विलेंस एयरक्राफ्ट भेजेगा रसिया और ये प्लेन रसिया में होवर करेगा, रसिया में फ्लाई करेगा, जो भी सस्पेक्टेड एरिया है यूएस के लिए।
ये प्लेन वहाँ पर सर्विलांस करेगा और ये फिर वापस आ जाएगा यूएसए। सो that इससे होगा क्या, होने का बहुत ज़्यादा कुछ तो हो नहीं सकता है इससे, लेकिन हाँ यूएस को एक एश्योरेंस तो जरूर मिलेगा, एक स्मॉल अमाउंट ही सही लेकिन ट्रस्ट तो बना रहेगा। तो इसका मतलब क्या है कि यूएस जब चाहे रशिया में एक प्लेन भेज दे सर्विलांस के लिए? नहीं, ऐसा नहीं है। देखो इसके कुछ शर्तें हैं। सबसे पहले कि जिस भी कंट्री को सर्विलांस के लिए जाना है उसको एटलीस्ट 72 आवर्स पहले नोटिफिकेशन देनी होगी, तो बहत्तर घंटे पहले नोटिफिकेशन देनी होगी। और जो फ्लाइट ड्यूरेशन है वो 96 आवर से ज़्यादा एक्सीड नहीं करना चाहिए। इसके अलावा एक प्री फ्लाइट इंस्पेक्शन भी होता है। इस इंस्पेक्शन में ये चेक किया जाता है कि फ्लाइट में जो भी उपकरण यूज हो रहे हैं वो एज पर ट्रीटी है या नहीं। ओपन स्काई कंसल्टेटिव कमीशन ये एक बॉडी है और ये इम्प्लीमेंटिंग बॉडी है इस ट्रीटी के लिए, ये ध्यान में रख लेना, ये काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, ओपन स्काई कंसल्टेटिव कमीशन। अभी देखो तो आप सोच रहे होगे अभी कि ये इतनी अच्छी ट्रीटी है, एटलीस्ट स्मॉल अमाउंट ही सही, ट्रस्ट तो बना रहेगा कंट्रीज के बीच में, तो यूएस इस ट्रीटी को क्यों छोड़ रहा है? देखो यूएस का कहना है कि रसिया इस ट्रीटी को प्रॉपरली फॉलो नहीं कर रहा है। रसिया ने बहुत सारे ऐसे एरियाज हैं जिनमें यूएस को फ्लाई करने से मना कर दिया है। यूएस का कहना है कि रशियन कंट्रोल जॉर्जिया का जो एरिया है वहां पर रसिया ने यूएस को फ्लाई करने से मना कर दिया है। इसी तरह की बातें रशिया की तरफ से भी आ रही हैं, लेकिन यहाँ पर एक Chinese angle भी एग्जिस्ट कर रहा है। हम अभी वो एंगल को भी देखेंगे, लेकिन पहले हम ये देख लेते हैं कि किस कंट्री ने इस ट्रीटी का कितना फायदा उठाया है। तो सबसे ज्यादा अगर इसका किसी ने फायदा उठाया है तो वो है America. America ने 196 फ्लाइट्स टोटल कंडक्ट की हैं और इसके बाद आता है सोवियत संघ या रसिया भी जिसको हम बोल रहे हैं, एक्चुअली में रसिया ही बोलना चाहिए। रसिया ने ओनली 71 फ्लाइट्स अभी तक कंडक्ट की हैं इस ट्रीटी के अंतर्गत। तो अभी देखो हम थोड़ी चाइनीज फैक्टर की भी बात कर ले यहाँ पर। आपको पता होगा ये सारी ट्रीटीज जब साइन हुई तभी चाइना ग्लोबली बहुत बड़ा प्लेयर नहीं था। उस समय दो ही बड़े प्लेयर थे, रसिया और यूएसए। और America ने भी ये सारी ट्रीटीज तभी रसिया को ही ध्यान में रख के बनाई थी, रसिया को ही तभी एनिमी स्टेट माना जाता था। लेकिन अब चाइना एक मेजर ग्लोबल प्लेयर बन के उभरा है और ये चैलेंज कर रहा है यूएस को हर जगह पर। और सबसे बड़ी बात है चाइना रशिया का एक मेजर एली भी है, एली मतलब दोस्त। तो यूएस को देखो क्या लगता होगा कि रशिया जो डेटा कलेक्ट कर रहा है, जो इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहा है यूएस के ऊपर फ्लाई करके, वो माइट पॉसिबल कि वो चाइना को भी शेयर कर देता हो। बट यूएस के पास अभी तक ऐसा कोई मैकेनिज्म नहीं है कि वो चाइना के ऊपर फ्लाई करके इनके डेटा को गैदर कर सके।
तो USA के पास दो ही रास्ता है, या तो इन ट्रीटीज में बदलाव हो जाए या फिर उन ट्रीटीज को कंप्लीटली शट डाउन कर दिया जाए। अभी ये जरूरी है जो चाइनीज इन्फ्लुएंस बढ़ता जा रहा है उसको कंट्रोल करने के लिए USA में। सो देखो, we have completely gone through the topic. अगर आपको मेरे ये वीडियोस की पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे को मेरे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लीजिए। ये देखिए मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप मेरे को इस चैनल पे ज्वाइन कर लीजिए, मैं आपको इस इन वीडियोस की पीडीएफ प्रोवाइड कराता रहूंगा। और प्लीज़ आप मुझे मेरे फेसबुक, ट्विटर और लिंक्डइन इन तीनों पर भी ज्वाइन कर लें। So thanks a lot for watching the video. See you very soon. Till then stay safe, stay motivated.